सब्सक्राइब कीज़े डिफेंस स्कुरेट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट डिफेंस वीडियो सबसे बहने देखने के लिए एलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका डिफेंस ग्यान स्रीस के एक फ्रेस एपिसोड में हमारा आज का ये एपिसोड उन डिफेंस एस्परेंट्स के लिए बहुत खास होने वाला है जो इंडिया नेवी को as an officer जोइन करना चाहते हैं क्योंकि आज का एपिसोड में हम बात करेंगे उन तरीकों की जिनके थुरू आप इंडिया नेवी को as an officer जोइन करने के अपने ड्रीम को पूरा कर सकते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं 10 प्लस 2 एंट्री की जिसमें सबसे पहली एंट्री है NDA Examination NDA यानि National Defense Academy एक Tri-Service Academy है और इस exam के थुरू आप इंडिया नाम forces की तीनों services यानि इंडिया नेवी, इंडिया नार्मी और इंडिया नेर फोर्स तीनों में से किसी के लिए भी apply कर सकते हैं NDA exam UPSC द्वारा साल में दो बार कंड़र कराया जाता है और इसी वज़य से इस entry को UPSC entry भी कहा जाता है अगर आप इस exam के थुरू इंडिया नेवी को join करना चाते हैं तो हम आपको बता दें कि NDA exam के थुरू इंडिया नेवी के लिए केवल technical student यानि केवल science stream student से apply कर सकते हैं NDA के थुरू नेवी के लिए apply करने के लिए candidates की age limit 16-19 साल के बीच में होनी चाहिए और अगर बात करें इसके education qualification की तो इसके लिए candidates के पास 10 plus 2 में physics, chemistry और mathematics का होना compulsory है इसका notification साल में दो बार December, January और June, July के महिने में आता है और इसमें apply करने के लिए आप UPSC के official website upsc.gov.in पर जाकर login कर सकते हैं और इस entry के लिए केवल unmarried male candidates से apply कर सकते हैं तो चलिए बात करते हैं अगली entry की जो है 10 plus 2 b.tech entry ये एक direct entry है और इसके लिए भी केवल technical students यानि science stream students से apply कर सकते हैं इसमें apply करने के लिए candidates की age limit 17 से 19 साल के बीच में होनी चाहिए और अगर बात करें इसके educational qualification की तो इसके लिए candidates के पास 10 plus 2 में physics, chemistry और mathematics में minimum 70% aggregate marks के साथ 10th और 12th में English में भी minimum 50% marks का होना जरूरी है और इस entry के लिए भी केवल unmarried male candidates से eligible हैं यानि female candidates इस entry के लिए apply नहीं कर सकती हैं और इस entry से जुड़ी सबसे महत्तपुन बात ये है कि इसके लिए केवल वही science system में students apply कर सकते हैं जिनोंने JEE main exam यानि joint entrance exam दिया है क्योंकि इस entry के तुरू candidates का selection merit list के अधार पर किया जाता है और ये merit list JEE की All India Rank के अधार पर बनाई जाती है इस entry का भी notification साल में दो बार June और December के महिने में आता है और इसमें apply करने के लिए आप Indian Navy के official website joint indiannavy.gov.in पर जाकर login कर सकते हैं तो ये थी 10 plus 2 entries अब बात करते हैं graduation entries की जिनमें सबसे पहली entry है CDS examination CDS एक Combined Defense Services exam है और NDA exam की तरह ही आप इसके थुरू भी Indian Armed Forces की तीनों services, Indian Army, Indian Air Force और Indian Navy तीनों में से किसी के लिए भी apply कर सकते हैं CDS exam भी UPSC 12 साल में दो बार conduct कराया जाता है और इसलिए ये exam भी UPSC entry की तहती आता है अगर बात करें इसकी age limit की तो इसके लिए candidates की age limit 19 से 24 साल के बीच में होनी चाहिए और अगर बात करें इसके educational qualification की तो इस entry के थुरू Navy के लिए के वल engineering stream के students से apply कर सकते हैं अगर आप engineering के final year में है या आपका engineering complete हो चुका है तो आप इस exam के थुरू Navy के लिए apply कर सकते हैं इसके लिए भी के वल unmarried male candidate से apply कर सकते हैं और इसका notification भी साल में दो बार June, July और November के महिने में आता है और इसमें apply करने के लिए आप UPSC की official website upsc.gov.in पर जाकर login कर सकते हैं अगली है UES Entry UES का मतलब है University Entry Scheme और ये भी एक direct entry है इसमें apply करने के लिए candidates की age limit 18-24 साल के बीच में होनी चाहिए और अगर बात करें इसके educational qualification की तो इस entry के लिए के वल engineering के pre-final year के students से apply कर सकते हैं यानि अगर आप अपनी engineering के 7th semester में हैं तो आप इस entry के लिए apply कर सकते हैं इस entry के लिए apply करने के लिए engineering के 6 semester तक minimum 60% aggregate marks का होना compulsory है ये एक direct entry है और इसमें candidates का selection campus interview के through किया जाता है अगली है NCC special entry ये एक special entry है जिसके through के वल NCC के navy credits से apply कर सकते हैं इसके लिए candidates की age limit 19-25 साल के बीच में होनी चाहिए और अगर बात करें इसके educational qualification की तो इसके लिए candidates का minimum 50% aggregate marks के साथ graduate होना compulsory है और इसके साथ ही candidates के पास NCC के senior division में 2 साल के service experience के साथ minimum B grade का C certificate होना compulsory है इस entry के लिए भी केवल unmarried male candidates से apply कर सकते हैं इस entry के through candidates का selection direct SSB interview के मात्यम से किया जाता है तो हमारे आज की इस episode के लिए इतना ही अगर इस वीडियो को लेकर आपका कोई सुझाव या suggestions हो तो उसे comment section में share जरूर करें और अगर आपको इस video पसंद आई हो तो इस video को like करें और पने friends के साथ share करें और अगर आपने अपितक channel को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करना ना भूले झाल